आज की ये चुनावी सभा में मंच पर उपस्तित मेरे बहुत ही प्रिया मित्र और हम सब के अपने इस ख्षेत्र से फरीद कोट से हमारे प्रत्याशी सम्मानिय हंस राज हंस जी हमारे लोगसभा चुनाओ के प्रभारी मेरे वरिश साथी पूर में विधायक रहे हर जोत कमल सिंग जी हमारे सैयोजक लोगसभा के फरीद कोट के श्री विजय शर्मा जी मोहनलाल सेठी जी, राज्य वित कारेकारी, हमारे गौरव ककर जी, जिला धैक्ष भारतिय जनता पार्टी, सतीश अस्तीजा जी, जिला दैक्ष मुकसर साहब, हमारे सीमांत गर्घ जी, जिला धैक्ष भाजपा मोगा, निधड़क सिंग ब्राड़ जी प्रवक्ता पंजाब सरदार शम्षेर सिंग की धर्मकोट सैयोजक धर्मकोट विदानसभा श्री मुक्तियार सिंग जी हमारे सेवा निवृत और सैयोजक अपने इस खेत्र में सभी सजन रिंद जो सम्मानित मंच है और हमारे इतनी बड़ी संक्या में इतनी गर्मी में डटे हुए हमारे सजन रिंद देवी और सजनों सर्थकार जोग सभी हमारे मानिय सदसिगन और मीडिया के मेरे साथ ही प्रिंट मीडिया रिलेक्ट्रोनिक मीडिया के मेरे साथ ही मेरा ये सौभाग्य है कि मुझे आज बाबा फरीद के नगरी में फरीद कोट में आने का सौभाग्य मिला है मैं सबसे पहले तो बाबा फरीद के चड़नों में नमन करता हूं और आशिरवाद लेकर कि अपनी बात को प्रारंद करता हूं मित्रों मैं जब यहां आया हूं तो मैं भगवान बाल्मिकी को भी याद करता हूं और उनके भी चड़नों में नमन करते हूँ अपनी बात को प्रारंद करता हूं मित्रों पंजाब की जब मैं बात करूँ बाबा फरीद की बात करूँ गुरुगोविन सिंग् की बात करूँ वीर करांतिकारियों की बात करूँ हमारे इतिहास में शहीद हुए देश के खातिर उनकी बात करूँ तो मुझे लगता है कि ये पंजाब की धरती ये शौरे की धरती है ये वीरता की धरती है ये साहस की धरती है और ये राष्ट्र भक्तों की धरती है इसको हमको याद करना चाहिए ऐसे धरती को मैं नमन करके अपनी बात को प्रारम करता हूँ मैं यहाँ आपको जब मैं गुरु गोविन सिंग जी को याद करता हूँ जब मैं गुरु नानक देव जी को याद करता हूँ जब मैं दसों गुरु को याद करता हूँ और जब मैं बाबा फरीग को याद करता तो मुझे ध्यान में आता है कि पंजाब धर्म की जगा है पुन्य भूमी है ये ग्यान की भूमी है ये सूफी संतों की भूमी है ये अध्यात्मवाद की भूमी है और ये देश को दृष्टी और दिशा देने वाली भूमी है ऐसी भूमी को भी मैं नमन करता हूँ और जान में रखना चाहिए कि जब राश्ट सुरक्षा की बात आती है तो पंजाब सब से आगे रहता है जाहे वो मुगलों से लड़ना हो चाहे वो अंग्रेजों से लड़ना हो चाहे वो जालियां वाला बात का किस्सा हो चाहे वो मुगलों के साथ लड़ाई लड़ने का किस्सा हो सबसे आगे अगर खड़ा रहा है तो हमारा पंजाब रहा है हमारा पंजाब रहा है हमारा पंजाब रहा है ऐसी ये वीर भूमी है और मैं यहां यह भी कहना चाहता हूँ कि इनी वीरों को पूरा मान सम्मान देने का काम में हमारे प्रदान मंत्री मोदी जी भी पीछे नहीं रहे हैं हमारे कांग्रेसी भाईयों ने लंबे समय तक आप के साथ चल किया धोका दिया हमारे फौजी भाई वन रंग वन पेंशन के लिए वो 1972 से लड़ रहे थे 1972 से किसी ने उनकी नहीं सुनी और जाते जाते 2014 में हमारे फौजी भाईयों के जखम में नमक छिड़क करके गए और 500 करोड रुपए टोकन रख करके चले गए 500 करोड रुपए और कहा कि हम तुम को वन रंग वन पेंशन देंगे आप बताओ 500 में वन रंग वन पेंशन आता है क्या दिया जा सकता है क्या आपने सरकार बलट दी 2014 में मोधी जी को प्रदान मंतरी बनाया और मोधी जी ने एक साल के अंदर सवाल लाक करोड रुपए फौजी भाईों के खाते में पेंशन में डाल कर वन रंक वन पेंशन को साकार कर दिया ये भी हमको ध्यान में रखना चाहिए सवाल लाक करोड रुपए उसी तरीके से हमारे नानकाना साहब गुर्णानक जी की भूमी जिसे हम दूर से देखा करते थे हम दर्शन नहीं कर सकते थे सत्तर पशत्तर साल बीद गए कॉंग्रियस्यों की पीड़िया बीद गई एक के बाद एक सरकारे आई लेकिन हम नानकाना साहब जाना हमारे दूबर था आपने मोदी जी की सरकार बनाई करतारपुर कॉरिडर बना और जो काम पशत्तर साल नहीं हुआ वो तीन साल में मोदी जी ने करके दिया और आज हम वहाँ जा सकते हैं दर्शन कर सकते हैं मैं यहां यह भी बताना चाहता हूं कि श्रीमती गांधी ने एक लाख हमारे जेल में बंद पाकिस्तानी प्रिजनर्स वोज के प्रिजनर्स पाकिस्तान के उनको छोड़ा एक लाख जुल्पीकार अली भुटों से बात चीद हुई लेकिन नानकाना सहाब के बारे में चर्चा नहीं की करतारपूर कॉरिडर के बारे में चर्चा नहीं की इस काम को सिरे किसी ने चड़ाया और पाकिस्तान से आख से आख मिला कर अगर किसी ने बात की तो नरेंद्र मोधी प्रधान मंत्री जी ने की और आपके लिए रास्ता साफ किया और करतारपूर कॉरिडर बना करके दिया हमें याद है कि प्रकाशपर्ब और प्रकाशपर्ब में चाहे वो गुरु नानक देव जी का गुरु द्रानक देव जी का 550वा प्रकाश पर्व हो या गुरु गोविन सिंग जी का 350वा प्रकाश पर्व हो पहले सरकारे इसमें ब्योगदान नहीं करती थी लेकिन भारत की सरकार मोदी जी के रितुत्वे पहली वार प्रकाश पर्व को सिर्फ पंजाब का पर्व नहीं ये भी हमको ध्याद में रखना है मित्रों हमारे गुरू गोविन सिंग साहब के दो साहब जादे जिन्होंने देश की कातिर समाद की कातिर मुगलों से टक्कर ली और शहादत दी लेकिन देश में 75 साल के आजादी के बाद भी इन शहजादों को याद करने की कोई प्रव्यवस्था नहीं थी लेकिन प्रदान मंत्री मोधी जी ने वीर बाल दिवस और वीर बाल दिवस के दिन नहीं सिर्फ पंजाब में नहीं सिर्फ देश में बलकि दुनिया को बता दिया कि गुरू गोविन सिंग जी आप जादों ने देश की खातिर समाज की खातिर क्या भलिदान दिया था और किस तरीके का भलिदान दिया था ये दुनिया को बता दिया मित्रों ये कांगरेशी भाई और ये जो गलती से आए हुए आम आदमी पार्टी के कट्टर भैमान है इनसे मैं पूछना चाहता हूँ इन कट्टर भाइमानों से तुम CAA Citizen Amendment Act का विरोध करते हो तुमको मालूम है कि बंगला देश से हमारे सिख भाई धार्मिक कारणों से वहां से भगाए गए आपको मालूम है कि पाकिस्तान से हमारे सिख भाई धार्मिक प्रतार्ना के कारण उनको भारत आना पड़ा हमें मालूम है क्या कि अफगानिस्तान से हमारे सिख भाई धार्मिक प्रतार्ना के कारण भारत आए और आज नहीं आए बीस साल पहले आए पच्छिस साल पहले आए उनको नागरिक्ता नहीं थी नागरिक्ता, उनको नागरिक्ता देने का काम किया है, तो वो भारत के यशस्वी प्रधान मंद्री, हम सब के हर्मन प्यारे, अदर्णियन नरेंद्र मोधीजी ने दिया, ये भी हमको ध्यान में रखना चाहिए! आज वो भारत के नागरिक बन रहे हैं वो भारत में हिज़त से रह सकते हैं और हमारे आमाद्वी पार्टी के केजरिवाल वो इनको बोलता है ये बलतकारी हैं ये रेपिस्ट हैं ये चोरु चक्के हैं इनको सिटिजनशिप देने का मतलब है भारत में गड़बडी, खलबली बोलो ऐसे केजरिवाल को आगे आने दोगे क्या जड़ा जोर से बोलो भाई हमको उंचा सुनता है ऐसे केजरिवाल को आने दोगे क्या जो शरणार्तियों को बलातकारी बोले जो शरणार्तियों को बेचारे वहां से निकाले गए और उनको इस तरीके से कहे मैं बताता हूँ दो साल पहले अफगानिस्तान में तख्ता पल्टा हमारे सिख भाई अपने गुरु गुरंट साथ को बचा करके उनको भारत आना पड़ा लेकिन सरकार यहां पर मोदी जी की थी मोदी जी ने कहा तुम्हारा तख्ता पल्टा होगा लेकिन मेरे भारत के एक भी सिख भाई का नुकसान नहीं होना चाहिए मैं एरो प्लेन भेज रहा हूँ मैं अपना मंत्री भेज रहा हूँ वो बाइज़त उनको लेकर के आए और मुझे याद है कि गुरुगरंड साहब की सेवा करने का दिल्ली के एरपोर्ट पर मुझे भी सेवा करने का मौका मिला और गुरुगरंड साहब को हम गुर्दवारे में इस्थापित कर पाए, ये हमने देखा है, ये हम लोगों ने देखा है, मित्रों मैं यहां ये भी कहना चाहता हूँ, कि आज मोदी जी के नित्त में सारा देश आगे बढ़ रहा है, सारा देश, आज अमरीका की अर्थनीती डगमगा गई है कोरुना के बाद, आज योरोप की आर्थनीती पिछड रही है, आज चीन पिछड रहा है, जापान पिछड रहा है, रश्या में आर्थिक नीती में बंदी है, लेकिन आपको जानकर खुशी होगी, यही हमारे हंसरा जी सांसद रहे हैं, दिल्ली से, इन्होंने भी पूरी ताकत लगाई, और मोदी जी के नि इन वीपरीत परिसिती में भी भारत की अर्थ विवस्ता ग्यारवे नंबर से चलांग लगा कर, ब्रतानिया को पछार कर, पांचवे नंबर की अर्थ विवस्ता बन गई पांच में नमबर किया तो अब हम आप से निवेदन करने आये हैं बाबा फरीद की नगरी में पुन्य भूमी में हमारे हमारे बहुत ही हर्मन प्यारे अजीज हंस राज हंस को चुनाओ जिता के भेजो मोधी जी को तीसरी बार प्रधान मंतरी बनाएंगे और भारत नोट कर लेना मेरी बात भारत तीन साल के अंदर दुनिया की तीसरी सबसे बड़ी आर्थिक शक्ती बन जाएगा एकनॉमिक पावर बन जाएगा यह याद़ आज आज दुनिया में दवाई बनाने में भारत आज दूसरे नंबर का देश है दवाई बनाने में मैं भारत का स्वास्त मंत्री रहा हूं मैं पत्रकार बंदूंगों को बताना चाहता हूं इस देश में कोरना इस देश में टेटनस की दवा को आने में 28 साल लग गए अपने देश में डिप्थेरिया की दवाई को आने में 30 साल लग गए अपने देश में टी बी ट्यूबर क्लोसिस की दवा को आने में 28 से 30 साल लग गए लेकिन जब कोरना आया दुनिया नहीं जानती थी किसकी दवा क्या होगी बड़े बड़े देश पर शुपेश में थे मोधी जी ने नौ महीने के अंदर इसी देश के ये वैग्यानुकों के माद्यम से एक नहीं दो दो टीके दो दो वैक्सीन बनाने का आत निर्वर बनाने का काम किया और एक सो चालिस करोड के देश को डबल डोज दो सो बीस करोड और विद्बूस्टर लगा करके कोरुना से बचाने का काम किया तो प्रदान मंतरी मोधी जी ने किया और आपको जानकर खुशी होगी कि दोई में भारत दुनिया का दूसरा नंबर का देश है सबसे सस्ती और टिकायू दोई भारत बना रहा है और कोरोना की दवाई हमने सो देशों में पहुँचाई सो देशों में और अरतालीस देशों में भारत ने वैक्सीन मेत्री में मुफ्त में दवाई पहुँचाई अंतर ये है को भारत मांगने वाला भारत नहीं है अब भारत देने वाला भारत दन्या को देने वाला भारत है ये अंतर आजिए पैट्रो एक्ट्री में हम 106 प्रतीशत हमारा निर्यात हमारा एक्स्पोर्ट बढ़ गया हैं तॉय इंडिस्ट्री में हमागे बढ़ गए हम जापानी गारियों की बात करते थे टोयटा डेट्सन टोयटा डेट्सन आज आपको में बताना चाहता हूं आपको करके भारत आज दुनिया में तीसरे नंबर का आटो मोबाइल मार्किट बारत बन गया है तीसरे नंबर का भारत уже भारत, और एक बात और Belताना चाहता हूं, भारत के बारे में आपके हाथ में मुबाइल है ना आपके हाथ में? जड़ जोर से made in Japan made in Taiwan made in Korea आज आपके mobile पे लिखा है made in India आज 97 प्रतिशत mobile भारत में बन रहा है ये बदलता भारत है दुनिया मान रही है कि आज भारत लीड कर रहा है बोलो दुनिया में भारत की चवी आगे बढ़िये की नहीं बढ़िये जर जोर से बोलो बढ़िये की नहीं बढ़िये मोदी जी के नितुत में आगे बढ़िये की नहीं बढ़िये आप बताईए मोदी जी के नितुत में गाओं गरीब वंचित पीडित सोशित दलित युवा किसान महिला अगर इनको किसी ने ताकत दी है तो वो मोदी जी की कारेक्रमों ने और मोदी जी की नीतियों ने ताकत दी है मोदी जी के कारण नीदिया मजबूत हुई है आप बताओ आपके गाउं में पक्की सड़क पहुंच रही है कि नहीं पहुंच रही है जर जोर से बोलो भईया पहुंच रही है पहुंची है कि नहीं साथ हजार किलो मीटर पिछले पांच साल में गाउं की सड़के बनी है साथ हजार किलो मीटर पंजाब में वैसे डेल लाग किलो मीटर बनी है सारे देश में पर साथ हजार पंजाब में बनी है आप बताइए गाउं में आज वाई फाई चलता है कि नहीं चलता है चलता है कि ने चलता है मोदी जी ने डेड़ लाक गाउं में दो लाक गाउं में अप्टिकल फाइबर पहुँचाया अप्टिकल फसाइबर और दो लाक गाउं में common service center कोल दिया जिस common service center के कारण کم्प्यूटर से फरीद कोट के गाउं में रहने वाला किसान पता कर सकता है कि उसकी गंधम को सबसे अच्छा दाम दुनिया के किस मंडी में मिलेगी और कहां वो बेच सकता है ये ताकत मोदी जी ने दी है आपका फ्लॉरी कल्चर आपका फूल दुनिया के किस मंडी में सबसे अच्छा विख सकता है ये आपको गाउं में पता चल सकता है और मेरे युवा साती सुन लिजिएगा आपको गाउं में Common Service Center से ये पता चल सकता है कि कौन सी युनिवस्टी में दुनिया की युनिवस्टी में मेरा admission हो सकता है और उसका form आपको कंप्यूटर से डाउनलोड हो जाएगा आप उसको भर करके भेजेंगे और आपका दुनिया के किसी भी युनिवस्टी में admission होने की ताकत आपके गाउं में आ गई है ये हमको ध्यान में रखना चाहिए और इसलिए जब ये इमान बोला करते थे इनको मालूम नहीं है भारत अंपड है ये कंप्यूटर लेके क्या करेगा ये डिजिटल लेके क्या करेगा यहां तो कुछ भी नहीं चलेगा इनको भारत के नौजवानों का सामर्थ नहीं मालूम था इनको भारत के किसानों की ताकत नहीं मालुम थी इनको भारत के लोगों की ताकत नहीं मालुम थी आज बताओ मेरे दोस्तों मेरे भाईयों आज सबजी वाला के दुकान पर QR कोड लगा हुआ है कि नहीं लगा हुआ है आज सबजी वाला भी डिजिटल पेमेंट लेता है डिजिटल पेमेंट लेता है ये बदलता भारत है ये बदलता भारत है जिसको तुम अनपड़ बोलते थे आज दुनिया का डिजिटल ट्रांजेक्शन भारत दुनिया का 40 प्रतिशत डिजिटल ट्रांजक्शन भारत कर रहा है भारत ये बदलता भारत है और मोधी जी ने दुनिया भर को ये आवान कर दिया कि हमारा कोई पंजाबी मित्र भाई कनडा से आए अमरीका से आए इंग्लेंड से आए उसको पैसे लाने की जुरत नहीं है वो सिर्फ लेके आना सारे भारत घूम करके चले जाओगे तुम्हारे को डिजिटल पेमेंट से तुम्हारी विवस्ता हो जाएगी तुमको कोई कैश लेके आने की जुरुरत नहीं है ये बदलता भारत है यहां बैठे हैं हमारे हांसराज जी हमारे MP हैं और आगे भी आपके वो बैठे हैं मैं स्वास्त मंत्री था ये सब में जो चिट्थी लिखते थे क्या चिट्थी लिखते थे नड़ा साब स्वास्त मंत्री जी साढ़े घौच शाढ़े पिंड च एक बंदा हैगा उनूं कैंसर हो गया है गा उदा इलाज होना सी उदा दो लख लगंगे जी तिन लख लगंगे एक बंदा है का जी उदे ओपरेशन होना जी हार्ट न नवा वैल पहना है का जी उदा की बोल दे ओज़ड़ा बाइपास सर्जरी होनी ओख किड्नी बदल होनी है की और लिवर दा ट्रांसफर होना जी बी लख दो जी दस लख दो जी पंज लख दो जी दो लख दो जी एक तिन मंग दे थे मैं देड़ देदा था एक दो मंग देदा थे मैं एक देदा था बाकि ऐसी जनता जनारदन ते कठा कर देथे था की नहीं था दड़ा कुछ बड़ा सोच और उन्होंने बड़ा सोचा आज भारत में दस करोड़ चोहतर लाख परिवार फैमिली पचास करोड़ लोग जो गरीब हैं कौन है रेड़ी वाला रिक्षा वाला ठेला वाला सब्जी वाला बस का ड्राइवर कंड़क्टर बस का क्लीनर ट्रक का ड्राइवर ट्रक का क्लीनर लिफ्ट मैन सिक्यूरिटी मैन बाल काटने वाला सेलून में कुड़े दान से प्लास्टी की कठा करने वाला सबजी मंडी में और अनाज मंडी में और दाना मंडी में पल्ले दार बोजा उठाने वाला अनाज उठाने वाला ऐसे गरीब लोगो और 365 करोड रुपे का इलाज गरीब लोगों का हो चुका है 365 करोड रुपे का इलाज हो चुका है अब मैं खुशकबरी आपको सुनाना चाहता हूँ मेरी बात ज़रा ध्यान से सुनना यहां बैठे जितने भी बुज़र्ग हैं जिसकी उमर सत्तर साल से उपर की हो गई कोई भी बेहने हैं कोई भी माता हैं जिनकी उमर सत्तर साल से उपर की हो गई और आगे जिनकी उमर सत्तर साल से उपर की हो जाएगी अगले साल उस से अगले साल इन सब लोगों को बिना उनका धर्म देखे बिना उनकी जाती देखे बिना उनकी इलाका देखे और बिना उनकी आमदनी देखे अमीर हो या गरीब इस देश का सतर साल से उपर के हग नागनिक को मोदी जी हर साल आयूशमान भारत का पांच लाक रुपे का कार्ड देंगे पांट लाख रुपए और और पांट लाख रुपए देंगे पांट लाख रुपए और यहां इन्शुरेंस कंपनी भी सतर साल के बाद किसी का हेल्थ का इंशुरेंस नहीं करते और ये पांच लाग रुपए तब तक मिलते रहेंगे जब तक वो जीवन की अंतिम सास नहीं ले लेगा अजीवन यानि सत्तर के बाद असी का होगा तो ज़्यादा बुजर्गी होगा ना ज़्यादा बीमार होगा लेकिन उसके ही लाज की विवस्ता प्रधान मंतरी मोधी जी करेंगे इसकी हमको ध्यान में लखना जाए हमारे मन्रेगा के दृष्टी से लोग बोलते थे बंद हो जाएगा अभी हमारे भाई साब बोल रहे थे कि उनकी चिंता होनी है मैं कहता हूँ आप एक बात ध्यान रखो मन्रेगा के दृष्टी से भी आपने हंस राज हंस की चिंता एक तारी को कर लेनी बाकी चिंता मैं करूंगा हमारी सरकार करेगी यह आपको विश्वास दिलाना चाहता ह यहां बैठे लोग मैं 1993 में मेले बन गया था 1993 मेरी उमर उसमें 31-32 साल थी मेरे इलाके में मेरा बीडियो था ब्लॉग डेवलेप्मेंट आफिसर वो मेरे को आके बोलता था कि नड़ा साब तॉन्नु एक खुशकवरी सुनाईए मैं बोलता था आओ भई चार्शा पियो सुनाओ खुशकवरी की खुशकवरी है बोलता था तॉन्नु ना न इस साल एक पंचाइच्छ दो इंदरा आवास योजना दे कारमिले ने दो दस्सो किनू देए मैं कहनदा भई एक अनार सौ बिमार मैं की करल जा जी तुसी अपे बंदो मैं नहीं बंद सकता हूँ यह आप बाटो दिये दो मकान लेके मैं क्या करूंगा और देखो मोधी जी ने चार करोड घर बना दिये चार करोड प्लान मंतरी हावास योजना में और हंसराज हंस को चुनाओ ज जाएंगे तीन करोड कोई कोई कच्छी छट के नीचे नहीं सोएगा सब पके छट के नीचे सोएंगे और एक बात और बता दूं वो आप ध्यान में रखना वो आप सब पर भी लागू होगा आप सब लोग याद रखना मेरी बात हंसराज हंस को चुनाओ जिताओ आने वा हो जाएगा Hollow हो जाएगा Zero कोppt कि एक नई योजना आ रही है है प्रदानमंत्री सुरिय घर मुफ्त बजली योजना है सरकार की तरफ से हर कर के उपर सौर अर्जा का प्लांट लगेगा सोलर एनरजी का प्लांट लगेगा और उस एनरजी से आपके घर की बिजली का खर्चा होगा और आपकी बिजली का बिल जीरो हो जाएगा जीरो सूरज की किर्णों से आपकी बिजली सौर उर्जा और प्लांट सरकार लगाएगी सरकार उसके लिए आपको मदद करेगी और जो बिजली खर्च नहीं होगी, वो बिजली ग्रिड में चली जाएगी, और ग्रिड से जब वो खर्च होगी, तो जितने यूनिट आपके घर की बिजली खर्च होगी, उतने यूनिट का पैसा आपके घर में आमदनी के माद्यम से आपको मिल जाएगा, ये फैरत होगी. बोलो बदलता भारत है की नहीं है बोलो बदलता भारत है की नहीं है मैंनू उच्छा सुन्दा जरत जोर्णाल बोलो बदलता भारत है की नहीं है ये फर्क हमको समझना चाहिए गाउं गरी बंचित पीड़ित सोशित धलित युवा किसान हमारे धलित भाईयों का बजट कि या जा रहा है दलिद के लिए हर तरीके का काम चल रहा है एक लव या क्रोडे और आपके लिए प्रदान मंझरी जन्मन अमारे । बाइयों के लिए जन्मन प्रदान मंझरी जन्मन 24,000 करोड रखें 24,000 करोड उप्हां की तस्वीर बदल देगा गाउं की तकदीर बदल देगा काउns का विकास करेगा उसको हमको ध्यान में रखनें जिसले स्लिमित्रों भारत आगे बढ़ नहीं बोलो आजकल पंजाब में हाईवे बन रहे हैं कि नी बन रहे हैं? जरजोर से बोलो बन रहे हैं कि नी बन रहे हैं? फोर लेन बन रहे हैं कि नी बन रहे हैं? शिक्स लेन बन रहे हैं कि नी बन रहे हैं? एलिवेटेड रोड बन रहे हैं कि नी बन रहे हैं? ओवर ब्रिज बन आज भारत जहां आपको जाने में तीन-तीन घंटे लगते थे आज आप आदे-ादे घंटे में पहुंच रहे हो यह बदलता भारत है और इस बदलते भारत को ताकत देने का काम आपको एक तारीख को करना है हमारे हंस राज हंस जी को चुनाओ जिता करके आपने भेजना है ये मैं आपसे निविधन करना जाओ, हंस राज हंस जी, आप जानते हैं, ये अच्छे गायक जरूर है, ये अच्छे कलाकार है, ये सेवक है, लेकिन मैं आपको बताओं, मेरा हंस राजी से पिछले तीस साल का रिष्टा है, हंस राजी सबसे पहले एक बहुत उत्तम किसम के इनसान है, इनसान है, बहुत उत्तम किसम की इनसान, ये किसी का दर्ध नहीं देख सकते, जब तक दर्ध का निवारन न कर ले, चैन से बैटने वाले नहीं हैं, और ये हरमन प्यारे, हमारे मुधी जी के भी बड़े हरमन प्यारे हैं, इनको आपका आशिर वाज, फरीद को सोची कि अगर हमारा भाई दिल्ली में सेवा कर रहा है तो आज आवशकता इस बात की है कि यह पंजाब की धर्ती की सेवा करें और हमारा पंजाब का पुत्र पंजाब सबूत आगे निकले और आपकी सेवा करके आगे बढ़ें बोलो इनका आशिरवात मिलेगा ना मिलेगा ना आप इनको ताकत देंगे ना पूरी ताकत देंगे मैं यहां यह भी आपको बताना चाहता हूँ ये दो पार्टियां ये मदारी गिरी करती हैं मदारी गिरी एक आहम आदमी पार्टी कत्र बैमान पार्टी बोलो कत्र बैमान है कि नहीं है कत्र बैमान है न ये कत्र बैमान पार्टी और कॉंग्रेस पार्टी दिल्ली में दोस्ती पंजाब में नूरा कुष्टी यहां चुन जिल्ले में बलते हाई गले लग जा वहां गले में बाता देखते थे अब ये नए मुक्यमंत्री सीश महल में जाके माता देखते हैं ऐसे लोग है ये और ये कागजी मुक्यमंत्री ये कागज में मुक्यमंत्री है पंजाब का दुर्भाग गया है कि पंजाब को पंजाब नहीं चला रहा है दिल नहीं चला रहा है ये परि है कि नहीं हो रही है बताओ हो रही है कि नहीं हो रही है और आप बताओ यहां ड्रग का काम चल रहा है कि नहीं चल रहा है शराब का काम चल रहा है कि नहीं चल रहा है गलत धंडे चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं और सरकार के सरक्षन में चल रहे हैं कि नहीं चल रहे हैं मित वो हम सब के ध्यान में आता है मैं यहाँ यह भी कहना चाहूंगा यह एक इंडी गटबंदन यह गमंडिया गटबंदन यह चाहे आम आदनी पार्टी हो चाहे कॉंग्रेस पार्टी हो दोनों ही भरष्टाचारी पार्टियां है दोनों ही ब्रस्ता चारी पाटी बोलो कांग्रेस ने कोईला घोटाला किया था कि नहीं किया था चीनी घोटाला किया था चावल घोटाला किया था कि नहीं किया था टू जी थ्री जी का घोटाला किया था कि नहीं किया था समुद्धर का पंडुपी घोटाला किया कि नहीं कि अगस्ता वेस्ट लेंड का घोटाला किया कि नहीं किया कॉमन वेल्थ गेम्स का घोटाला किया कि नहीं किया यह सारे घोटाले करने वाले कांग्रेस पार्टी बोलो अर्विंद केजरिवाल ने शराब का घोटाला किया कि नहीं किया दवाई का घोटाला किया कि नहीं किया य गोटाले बाद चोर चोर मौसेरा भाई यह सब चोर मौसेरे भाई बने हुए है आप बताओ राहूल गांदी बेल पर है की नहीं है जग जोर से बोलो बेल पर है की नहीं है सोनिया गांदी बेल पर है की नहीं है पी चितमरम बेल पर है की नहीं है कार्तिक चितमरम बेल पर है कि नहीं है टीम सी ममता के बंतरी बेल पर है कि नहीं है डीम के के नेता बेल पर है कि नहीं है आप बताओ बनीश सुदिया जेल में है कि नहीं है सतंदर जैन जेल में है कि नहीं है अरविंद केज रिवाज में जेल में था कि नहीं था एक तारी को वापस जाएगा कि नहीं ज यह सब भरष्टाचारी नेता यह सब आकंट भरष्टाचार में डूबे वे नेता इनसे हमको छुट्टी पानी है और ध्यान में रखना है मैं यहां तुमें एक बात और बताना चाहता हूं अभी हंसराज जी ने मेरे से मंगरेगा की बात की मैंने आपको बताया लेकिन हम मैं एक बात और बताना चाहता हूं इन कांगरेशियों से साबधान रहना इनाम आदमी पार्टी हैं साबधान रहना चुनाओं के बाद ये लोग दलित भाईयों का आरक्षन दलित भाईयों का रिजर्वेशन इस पर डाका डाल करके मुस्लिम को देने का प्रयास कर रहे हैं माइनॉर्टी को देने का प्रयास कर रहे हैं बोलो होने दोगे क्या होने दोगे ये राहूल गांदी सोनिया गांदी आम आदमी पार्टी ये सब दलितों के रिजर्वेशन पर डाका डालने का काम कर रहे हैं इन्होंने पांच वार अंधर प्रदेश में किया दो कुआर करनाटक में किया कोट सामने आ गई बचाने के लिए और मोधी जी ने कहा है जब तक मोधी जिन्दा है और जब तक बीजेपी है तब तक दलिद भाईयों के आरक्शन पर कोई डाका नहीं डाल सकेगा कोई डाका नहीं डाल सकेगा यह कहा है और इसलिए आप से मैं निवेदन करने आया हूँ कि आप हंस राज हंस जी को चुनाओ जिताईए और हमारे फरीद कोट के विकास के लिए आप पूरी ताकत से आगे बढ़िए और कंदे से कंदा मिलाकर इस फरीद कोट को आगे बढ़ाने में कोई कसर मत छोड़िए बोलिए आपका अशारवाद मिलेगा ना मिलेगा मिलेगा फिर एक बार फिर एक बार फिर एक बार अब की बार अब की बार अब की बार बहुत बहुत धन्यवाद